पाकिस्तान ऑक्यूपाइड Jammu Kashmir यानी कि PoJK में इस समय लोगों ने पाकिस्तान के खिलाफ विद्रोह कर दिया है। इसके चलते लोगों ने विरोध प्रदर्शन किए हैं, जिसको पाकिस्तानी रेंजर्स ने सख्ती से कुचलने की कोशिश की है। अभी अभी जो समाचार हमें वहां से मिल रहे हैं उसके अनुसार पाकिस्तानी रेंजर्स ने तीन लोगों को गोलियों से भून दिया है और विद्रोह तेज़ हो गया है। इन सारे हालात पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं PoJK से आए रेफ्यूजीज़ के नेता राजीव चूनी जी। तो सर, सबसे पहले JK news today में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि जो अभी PoJK में इस समय के हालात हैं उसके बारे में आप क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं?
देखें, जब उन्नीस सौ सैंतालीस में फैसले की घड़ी थी कि हिंदुस्तान के साथ जाना चाहिए या पाकिस्तान के साथ जाना चाहिए, हम लोगों ने फैसला किया कि हम हिंदुस्तान के साथ जाएंगे। जिन लोगों ने पाकिस्तान के साथ रहने का फैसला किया, आज वो भुगत रहे हैं और इस कदर भुगत रहे हैं कि उनको गोलियों से भूना जा रहा है। और जितने भी रिसोर्सेज हैं पाक अधिकृत Jammu Kashmir में, बड़े सारे रिसोर्सेज हैं, खनिज हैं और पानी के बहुत बड़े बड़े आप देखें दरिया हैं, चश्मे हैं और बिजली पैदा होती है और भी जितना कुछ वहाँ इनके रिसोर्सेज हैं, उन सभी का फ़ायदा आज पाकिस्तान ले रहा है और उसकी कोई रॉयल्टी जो है वो पाक अधिकृत kashmir के लोगों को नहीं मिलती है। बिजली के डैम देखें आप, मीरपुर में बहुत बड़ा डैम है जो हमारी धरती पर बनाया गया है, मंगला डैम। उसमें जितनी वहाँ पैदाइश होती है बिजली की, उसका सारा खर्च पाकिस्तान में होता है, लेकिन उसके बदले में उनको कुछ नहीं दिया जाता। और महंगाई आज चरम पर है। यहाँ पर जो साठ रुपए के दर्जन केले आते हैं, वहाँ एक केला साठ रुपए का है। आप चीनी की बात करें, आप आटे की बात करें, जब इतनी महंगाई की मार हो और लोग सोच रहे हैं कि हमें दिया क्या है पाकिस्तान ने, आज उनको समझ आई है सात दशक बीतने के बाद, इसलिए उन लोगों ने विद्रोह कर दिया है। और मैं समझता हूँ कि एक ऐसा वक्त है जब हम भी तैयार हैं, देश को भी, हिंदुस्तान भी तैयार है, क्योंकि हमारा वो इंटेग्रल पार्ट है। हम इसको पार्लियामेंट के अंदर भी कह चुके हैं और बाहर भी कह चुके हैं कि वो हमारा एक अभिन्न अंग है और हम उसको एक दिन खाली कराएंगे। और निश्चित तौर पर हमारी पूरी संवेदना, हमारी पूरी हमदर्दी, हमारा पूरा साथ उन लोगों के साथ है, क्योंकि ये वो लोग हैं जो हमारे साथ ही पैदा हुए, पले बढ़े, उन्हीं स्कूलों में, उन्हीं गलियों में वो खेले जहां आज उनको सताया जा रहा है। और पाकिस्तान का मतलब क्या है? पाकिस्तान तो देश और दुनिया को ये दिखाता है कि ये एक आज़ाद Jammu Kashmir है, उसने तो इसका नाम भी आज़ाद Jammu Kashmir डाला है। अगर वो आज़ाद है तो पाकिस्तान का गोलियां चलाने का मतलब ये है कि वो पाकिस्तान ने उसको गुलाम बना के रखा था। तो आज जब लोगों को ये बात समझ आ रही है तो लोग सड़कों पर उतर आए हैं, क्योंकि बेरोज़गारी चरम पर है, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। हम तो देखते हैं सोशल मीडिया पे कई लोग, उनकी हम बातें सुनते हैं, उनकी पोस्ट हम देखते हैं, कोई सड़कों का वहाँ पर कोई नहीं है। वो जब यहाँ देखते हैं आईआईटी बन रहे हैं, आईआईएम बन रहे हैं, यहाँ पर बड़े बड़े रेल मार्ग बन रहे हैं, सड़क मार्ग बन रहे हैं, वो सोचते हैं यार हिंदुस्तान तो कहाँ से कहाँ पहुँच गया, लेकिन हम जिस देश के साथ जुड़े उस देश ने अपना तो बट्टा बिठाया, साथ में हमारी भी हालत जो है ख़राब करके रख दी। पाकिस्तान में जो हो रहा है आपको भी पता है, किस तरीके से उधारी लेकर, किस तरीके से सारी दुनिया से पैसा लेकर वो अपने देश को चला रहे हैं, और वो इन लोगों को भी गुलाम बनाकर रखना चाहते हैं। ये शर्म की बात है और हमारी पूरी हमदर्दी, पूरा साथ उन लोगों के साथ है। जहाँ कहीं भी किसी भी फोरम पर बोलने की ज़रूरत होगी, हम आगे बढ़कर उनका साथ देंगे।
सर, ये जो PoJK में इस समय प्रोटेस्ट चल रहा है, तो आपको क्या लगता है कि क्या ये पाकिस्तान के खिलाफ रिवोल्ट है?
निश्चित तौर पर रिवोल्ट है। देखें, बड़ी देर से वहाँ भी दो तरह की आवाज़ें आती थी। पहले एक आवाज़ ये आती थी कि ना हमें हिंदुस्तान के साथ रहना है, ना पाकिस्तान के साथ रहना है, हमें आज़ाद Jammu Kashmir बनाना है। लेकिन हम पहले दिन से कह रहे हैं कि हिंदुस्तान के साथ आइए, आपकी सारी दर्द, सारी तकलीफ़ें, सारा दुख दूर हो जाएगा, आप बिल्कुल ठीक ठाक हो जाएंगे, यहाँ सबके साथ एक जैसा व्यवहार होता है। अब उनको भी समझ आने लगा है कि ये बात कहीं ना कहीं ठीक थी कि हमें पाकिस्तान से अगर पिंड छुड़ाना है, अगर उनके जाल से या उनके चुंगल से निकलना है, तो फिर हमने दूसरी गलती नहीं करनी है। अब वो निश्चित तौर पर भारत की तरफ देख रहे हैं और हम भी आगे बढ़कर उनकी मदद करेंगे, हम पीछे हटने वाले नहीं।
इस समय आप PoJK का जो भविष्य है वो कैसे देखते हैं? क्या आपको लगता है कि जो PoJK के लोग हैं वो भारत के साथ आना चाहते हैं?
देखें, आपने भविष्य की बात की हमें बुरा भी लगता है क्योंकि हम भी जब आए थे तो हमारा भविष्य भी बड़ा अंधकार में था।
जी।
यहाँ तो मौके हैं, आप तरक्की करिए, आप मेहनत करिए, आप आगे बढ़ सकते हैं, कोई रोकता नहीं है किसी को। लेकिन उनको ये मौके नहीं मिले, उनको किसी ने आगे नहीं बढ़ने दिया। वो बेचारे जिस हालत में हम छोड़ के आए थे उनको, वो उसी हालत में आज भी जी रहे हैं। वहाँ कोई आप कहें कि ज़िंदगियों में सुधार हुआ है, हाँ, जो लोग वहाँ से निकल कर विदेश चले गए, यूके चले गए, यूएस चले गए, वहाँ जाकर वो लोग चुनाव जीते, वहाँ पर संसद में चले गए, वहाँ पर मेयर बने यूके के अंदर या आप कह लें अमेरिका के अंदर, लेकिन अपने ही उस जगह पर जो पाकिस्तान के नाजायज़ कब्ज़े में है, वहाँ तो उनकी हालत बहुत खस्ता है। और एक तरह से इन्होंने एक कॉलोनी बना के रखा हुआ है, वहाँ पर पूरे तरीके से पाकिस्तान का शासन है। और एक मैं कहता हूँ वहाँ का जो मुख्यमंत्री बना है, बनता है, या प्रधानमंत्री कहते हैं ये उसको, जो पाक अधिकृत Jammu Kashmir का बनता है, उसकी औकात एक चपरासी से ज़्यादा नहीं है, एक चपरासी।
चपरासी की तरह उसको पाकिस्तान इस्तेमाल करता है। आप अंदाज़ा लगा लें कि उनकी कितनी से होगी। और वहाँ पर कोई पैसा नहीं लगाया जाता, कोई डेवलपमेंट की स्कीम्स नहीं है, कोई बड़ी यूनिवर्सिटी नहीं है, कोई बड़े कॉलेज नहीं है, कोई बड़े आईआईटी नहीं है, कोई बड़े आईआईएम नहीं है, कोई पढ़ाई का साधन नहीं है, कोई आगे बढ़ने का साधन नहीं है। तो इस तरह से लोग सोचते हैं कि हम किस दरिद्रता में रह रहे हैं, कब तक हम यहाँ से। तो इसलिए आज वहाँ पर एक बगावत का बिगुल बजा है और लोगों ने आज तो मैं देख रहा हूँ, आप वो वीडियो देखें कि किस तरीके से वो अपनी ही पुलिस को पहाड़ों से उठा उठा के नीचे दरिया में पटक रहे हैं और नीचे फेंक रहे हैं। हालांकि उनको पता है कि जिनको हम मार रहे हैं ये भी हमारे लोग हैं, लेकिन वो क्या करें, वो अपना विरोध जतलाना चाहते हैं, वो क्या करें। लेकिन उसके बदले में आज पाकिस्तान के रेंजर्स या फ़ौज जिस तरीके से वहाँ शिद्दत कर रही है, मैं समझता हूँ कि यूनाइटेड नेशन को आना चाहिए खुलकर सामने। वो यहाँ आकर वहाँ पर जो मानव अधिकारों का हनन हो रहा है उसको रोकने के लिए उनको सामने आना चाहिए। हम तो बोल रहे हैं, लेकिन वहाँ पर यूनाइटेड नेशन चूँकि ये तो थोड़ी सी छोटी सी किसी देश में हरकत हो जाए तो ये इनके कान खड़े हो जाते हैं, तो आज क्यों सोया हुआ है यूनाइटेड नेशन? उसको आकर इन लोगों की हमदर्दी में इनके इनका साथ खड़ा होना चाहिए और इस मुसीबत से उनको निकालना चाहिए।
सर, JK news today में बात करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद जी, शुक्रिया।